खवा गणिसा, मेरा नाम आरती चौहान है और मैं राजस्थान से हूँ। मुझे और मेरे मम्मी को खाना बनाना बहुत पसंद है, इसीलिए हमने राजस्थानी फ़ूड चैलेंज लिया है पंद्रह दिन का। आज हमारा पांचवा दिन है और आज हम बनाएँगे राजस्थानी एकदम सिंपल और सबकी फेवरेट bajare ki roti और साथ में हम बनाएँगे लहसुन और लाल मिर्च की चटनी। बहुत टेस्टी लगती है और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो लाल मिर्च की चटनी बनाने के लिए पहले सूखी जो लाल मिर्च होती है, कम तीखी वाली ले आप और उसे भिगो कर रख दे थोड़ी देर। मिर्ची थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी तो वो बांटने में अच्छे से बट जाएगी। और चटनी आप हलाड़ी या सिलबट्टे पर बांट कर बनाएँ तो ज़्यादा स्वाद आएगा। आप मिक्सी में भी बना सकते हैं, लेकिन वो टेस्ट नहीं आएगा आपको। मिर्ची का अच्छे से पेस्ट बन जाए, फिर ढेर सारे लहसुन डाल दें और उनको भी अच्छे से पीस कर थोड़ा सा नमक डाल दें और पानी डाल दें। मिर्ची को पीसते टाइम भी आप थोड़ा सा नमक डाल दें, जिससे से मिर्ची अच्छे से जल्दी बट जाती है और वो ज़्यादा बिखरती नहीं है। लहसुन और लाल मिर्च की चटनी बस सिंपल यही है कि लहसुन डाल दें, लाल मिर्च डाल दें, अच्छे से बांट लें और तैयार है हमारी चटनी। लेकिन आप ध्यान रखें कि घर पर एक सिलबट्टा ज़रूर रखें, कभी भी मन हो चटनी खाने का और आराम से बांट के जल्दी खा लें। होगी आपके पास बहुत महँगी महँगी मिक्सी, पर जो टेस्ट आपको इसमें आएगा वो उसमें नहीं आएगा। चटनी हमारी तैयार है, अब तड़का लगाएँगे चटनी। बिना तड़के वाली भी अच्छी लगती है, लेकिन कच्ची अगर हम खाते हैं तो वैसी ही वैसी डकार आती है पूरे दिन, तो थोड़ा सा वघार लगा दे जिससे से कच्चापन दूर हो जाएगा। थोड़ा सा तेल डालना है, राई और खड़ा धनिया जीरा डालना है और जो चटनी हमने पीस के रखी है वो डाल देंगे। थोड़ी देर इसे चूल्हे में ऐसे ही पकने देंगे और चटनी हमारी तैयार है। अब चटनी के साथ हमारे यहाँ bajare ki roti खाई जाती है, तो बाजरा हमने अच्छे से पीस लिया है। अगर आपने बाजरा कभी नहीं देखा है तो फर्स्ट में मैंने क्लिप डाली है। एक तरफ हमारी चटनी तैयार हो रही है और दूसरी तरफ मम्मी आटा लगा रहे हैं बाजरे का। bajare ki roti आप थोड़ा थोड़ा पानी करके डालें और अच्छा सा आटा गूंथ लें। बाजरे का आटा थोड़ा चिकना होता है तो ये ज़रूर ध्यान रखें। चटनी हमारी अच्छे से बनकर तैयार है। अब चूल्हे पर चढ़ाएंगे केलड़ी और केलड़ी को अच्छे से गर्म होने देंगे। तब तक मम्मी बनाएंगे बाजरे की रोटी। मेरे मम्मी बाजरे की मक्की की रोटी हाथ से ही इतनी अच्छी और इतनी बड़ी रोटी बनाते हैं। बाजरे की रोटी बना रहे हैं आप या मक्की की, तो पहले थोड़ी देर आप केलड़ी पर सेकें और फिर चूल्हे के थोड़े खीरे निकालकर उस पर रोटी रख दें, जिससे वो अच्छे से एकदम फूली फूली हुई रोटी बनेगी। रोटी हमारी बनकर तैयार है। इस पे एकदम खड्डे करेंगे गर्मा गर्म रोटी पर, ऊपर डालेंगे ढेर सारा घी, साथ में चटनी परोसनी है, थोड़ा सा गुड़ परोसना है और तीनों का कॉम्बिनेशन इतना अच्छा है कि इसके आगे बहुत सारी चीजें भी हो तो फेल है। तो एक बार आप जरूर ट्राई करें। राजस्थानी देसी खाने में एक ये रेसिपी भी आती है। तो ये है हमारी आज की राजस्थानी रेसिपी। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching guys, bye.